की बड़ी खबर एक और बता दें, वैक्सीन का पहला डोज लगाने में MP नंबर 1 है। बता दें अब तक 5 करोड़ से ज्यादा लोगों ने पहला टीका लगवा लिया है। गर्भवती महिलाओं के वैक्सीनेशन में भी नंबर 1 रहा है MP. 4 लाख से ज्यादा गर्भवती महिलाओं को पहला टीका लग चुका है। इस वक्त की अहम जानकारी आपको बता रहे हैं भोपाल से, वैक्सीन का पहला डोज लगाने में MP नंबर 1 है। तो वहीं गर्भवती महिलाओं ने भी आगे आकर वैक्सीन का डोज ले लिया है। 4 लाख से ज्यादा गर्भवती महिलाओं को पहला टीका लग चुका है। ज्यादा जानकारी के साथ मेरी सहयोगी शब्बीर अहमद लगातार भोपाल से लाइव जुड़े हुए हैं। शब्बीर, वैक्सीनेशन में MP नंबर 1 दिखाई दे रहा है और गर्भवती महिलाएं भी बढ़ चढ़कर वैक्सीनेशन में हिस्सा ले रही हैं और 4 लाख से ज्यादा वैक्सीन ले चुके हैं गर्भवती महिलाएं।
देखिए, सरकार लगातार प्रयास कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वैक्सीन पहुंचाई जाए और जो आंकड़े निकलकर सामने आ रहे हैं उसमें वो उन्हें कामयाबी भी मिल रही है। अब तक पूरे Madhya Pradesh की बात की जाए तो साढ़े आठ करोड़ से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन के डोज लग चुके हैं, यानी पहला और दूसरा डोज लग चुका है। साढ़े आठ करोड़ लोगों को डोज लग चुके हैं, उसके अंदर पहला डोज भी है और दूसरा डोज भी है। हम पहले डोज की बात करें तो पाँच करोड़ बारह लाख लोगों को वैक्सीन लगी है और जो आंकड़े निकल कर सामने आ रहे हैं वो तिरानवे फीसदी है, नाइन्टी थ्री फीसदी के आसपास है जिन लोगों को Madhya Pradesh में वैक्सीन लग चुकी है। Madhya Pradesh के जो आंकड़ा तय किया गया था स्वास्थ्य विभाग के हिसाब से वो साढ़े पाँच करोड़ लोगों को वैक्सीन पहुंचाने का लक्ष्य लिया गया था, यानी साढ़े पाँच करोड़ लोगों को वैक्सीन लगनी थी, उनमें से पाँच करोड़ तेरह लाख लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। अब हम साढ़े आठ करोड़ में से पाँच करोड़ तेरह लाख को घटाएंगे तो करीब साढ़े तीन करोड़ लोगों को वैक्सीन का दूसरा डोज भी लग चुका है, यानी हम सत्तर फीसदी, साठ से सत्तर फीसदी के करीब सेकंड डोज पर भी पहुंच गए। और सरकार की कोशिश है कि दिसंबर में ही, दिसंबर के आखिरी सप्ताह के, सप्ताह तक सेकंड डोज का जो लक्ष्य है उसको भी पूरा कर लिया जाए, यानी नब्बे से सौ फीसदी तक टारगेट को, को पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया।
जी।
और उसी के मद्देनजर हम देखेंगे कि एक दिसंबर को भी महा वैक्सीनेशन अभियान चलाया गया। और इसके अलावा हम अभी की बात की जाए, अब आगे के दिनों की बात की जाए तो दिसंबर में तो तीन से चार बार और महावैक्सीनेशन अभियान चलाने की ऐलान किया गया स्वास्थ्य विभाग और सरकार की तरफ से। तो कोशिश यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वैक्सीन पहुंचे और उसमें सभी बढ़ चढ़कर भाग ले रहे हैं। Madhya Pradesh उन शहरों में भी है, उन राज्यों में भी शामिल है जहां पर सबसे ज़्यादा गर्भवती महिलाओं ने भी वैक्सीन लगवाई है।
जी।
शुरुआत में गर्भवती महिलाएं बच रही थी, डर रहे थे, उनके परिवार डर रहे थे, लेकिन जब लोग बाहर निकले तो उसके बाद ये कह सकते हैं कि सभी ने बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा लिया और यही आंकड़े बता रहे हैं कि Madhya Pradesh नंबर वन बन चुका है पहला डोज लेने के मामले में और गुजरात से पिछड़ चुका है।
देखिए, अगर देखा जाए तो कोरोना के नए वेरिएंट ने भी लोगों को डराकर रख रखा है। लगातार अपील की जा रही है कि वैक्सीन लगवाएं। एक वैक्सीन एकमात्र इलाज है जिससे कोरोना के नए वेरिएंट या कोरोना से बचा जा सकता है। तो इसको लेकर MP नंबर 1 हो गया है वैक्सीनेशन को लेकर। तो वहीं गर्भवती महिलाएं भी बढ़ चढ़कर वैक्सीनेशन में हिस्सा ले रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शब्बीर हमें तमाम जानकारी देने के लिए।